Welcome back to my channel. आज हम आप लोगों के लिए Bakra Eid special mutton chaap fry recipe लेके आए हैं, जो बनाना बहुत आसान है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब इसका टेस्ट होगा और बहुत आसान तरीके से हम बनाएँगे ये चाप फ्राई। चलिए हम शुरू करते हैं। 700 ग्राम ये मटन का चाप है, इसको हम एक कुकर में ट्रांसफ़र कर देंगे। इसको पहले अच्छे से वॉश करें, सारा पानी इसका हमने ड्राई कर लिया है। अब एक कुकर में ऐड कर देंगे और बहुत हल्का सा कुछ मसाले इसमें हम ऐड करेंगे। हाफ टी स्पून नमक, नमक अभी आगे हमें यूज़ करना है। एक छोटा सा प्याज रफली से चॉप करके ऐड कर देंगे। टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसको हम मिक्स करेंगे और कुकर को कवर करके तीन से चार विसल में इसको हम कुक कर लेंगे। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना ना भूलिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, हमें सपोर्ट करिए। अब तीन से चार विसल हो चुके हैं। अब हमने फुल फ्लेम पे इसका सारा पानी हमें ड्राई कर लेना है। देखिए इस तरीके से पानी इतना हो गया है। इसको अच्छी तरीके से हमें ड्राई करना है। अब सेवेंटी परसेंट ही इसको हमें विसल में कुक करना है, बाकी फ्राई में हो जाएगा। सेवेंटी परसेंट ये कुक हो चुका है और जो इसमें कसर बचा है वो हमें फ्राई करते वक्त कुक हो जाएगा। इसका पूरा पानी ड्राई हो चुका है। अब इसको हम साइड में रखेंगे। एक ज़बरदस्त सा हम मैरिनेशन इसका तैयार करेंगे। बोल में टू टेबल स्पून हम दही ऐड करेंगे, वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टीस्पून कुटा हुआ धनिया, one teaspoon chilli flakes, one teaspoon धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, हाफ टी स्पून काली मिर्च पाउडर, क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला powder, half teaspoon chaat masala, half teaspoon लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, क्वार्टर टी स्पून काला नमक, दो पिंच फूड कलर। अब नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से यूज़ करिए, कम ज़्यादा आप कितना पसंद करते हैं उसी हिसाब से यूज़ करिए। वन टीस्पून कसूरी मेथी रोस्ट करके हाथों से क्रश करके ऐड कर देंगे। टू टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर, हाफ़ लेमन जूस। अब अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। बहुत अच्छी सी मसाले में से खुशबू आने लगी है। बहुत ही टेस्टी mutton Chaap Fry बन के तैयार होगा। थोड़ा सा हम पानी ऐड करेंगे, एक बड़ा चम्मच के करीब। मिक्स करेंगे और सारे मटन चाप के पीसेस पे अच्छी तरीके से मसाले को कोट कर देंगे। अब इसको हमें रेस्ट के लिए बिल्कुल नहीं रखना है। फ़ौरन से ऑयल गरम करके हम फ्राई करेंगे। इस तरीके से आप मटन चाप इस Bakra Eid ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। एक बार इस तरीके से मटन चाप बना लेंगी, सब मटन चाप के फ़ैन हो जाएंगे। इतना ये टेस्टी बन के तैयार होगा। अब इस तरीके से बनाएंगी, हर बार इसी तरीके से बनाना चाहेंगी। Bakra Eid में हर तरह के गोश्त अवेलेबल होते हैं। अब इस Bakra Eid ज़रूर बनाइएगा, यकीन मानिए जिस किसी को भी आप खिलाएंगी वो आपके फ़ैन हो जाएंगे। बहुत ही टेस्टी बन के तैयार होगा। देखिए बहुत अच्छा मसाले इसके कोट हैं, बिल्कुल इसकी कोटिंग नहीं उतरी है फ्राई करते वक्त। अंदर से एकदम जूसी, ऊपर से क्रिस्पी। नींबू प्याज हरी चटनी के साथ आप इसको सर्व करिए। ऊपर से हम चाट मसाला ऐड करेंगे। देखिए अंदर से इतना अच्छे से ये गल चुका है। थोड़ा सा चाट मसाला ऊपर से हम ऐड करेंगे। इस तरीके से बनाइए, अपने फैमिली वालों के साथ, गेस्ट के साथ एंजॉय करिए। इस Bakra Eid आप इस तरीके से ज़रूर बनाइए, सभी को बहुत पसंद आएगा। आप लोग हमें सपोर्ट करिए। आप लोगों के लिए इसी तरीके से इजी टेस्टी रेसिपी लेके हम आते रहेंगे। आपने हमारे वीडियो देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।